रण अब प्रचंड है, बल है बलवान है, क्रांति का संकल्प है, विकास में विश्वास है, नीतियों की राजनीति है, विचारों पर प्रहार है, वर्तमान है, इतिहास है, विपक्ष की हुंकार है, वादों पर विवाद है, चुनौतियों का अंबार है, राष्ट्र की है ये पुकार, अब की बार किसकी सरकार?
नमस्कार दोस्तों, लाइव जनादेश में आपका स्वागत है। मैं देवेंद्र चौहान आपको साथ एक बड़ी खबर बागपत की लेकर आया हूँ, जो कि 2022 का विधानसभा चुनाव चर्चाओं में बना हुआ है। तमाम राजनीतिक दल अपनी तैयारी करे हुए हैं और जो लोग हैं वो भी बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा ले रहे हैं। साफ तौर पर अगर बात करें उत्तर प्रदेश में, जहां सपा और रालोद का गठबंधन है, वहीं बीजेपी अपनी जो ताल ठोकती नजर आ रही है, जो कि उसके पहले विकास कार्य जो रहे हैं, जो उनके लोगों से आश्वासन दिया था या जो उन्होंने कार्यशैली की है, यानी विकास के कार्यों पर चुनाव लड़ने की बात साफ तौर पर बीजेपी कार्य कर रहे हैं। लेकिन एक बागपत में एक मामला जहां तीनों सीटों पर बड़ौत, बागपत और छपरौली पर आरएलडी ने भी अपने प्रत्याशी उतार दिए और बीजेपी ने उतार दिए, लेकिन छपरौली की जो सीट है आज वो बदल दी गई है, यानी वीरपाल राठी जो कि पूर्व में भी विधायक रहे हैं, उनका प्रत्याशी के लिए नाम रखा गया था छपरौली से, आज उनको हटा दिया गया है और उनकी जगह अजय कुमार को लाया गया है। लेकिन ये अगर देखने वाली बात है या सोचने वाली बात है या समझने वाली बात है कि आखिर उनका चार दिन पहले टिकट होता है और आज कैंसिल कर दिया जाता है, आखिर क्यों? लोगों का, कुछ नेताओं का आरएलडी का कहना कहना है कि उनका क्षेत्र में विरोधाभास हो रहा था। लेकिन आपको एक मज़ेदार बात बताऊं कि कुछ दिन से चर्चाओं का विषय बनी हुई है यहाँ एक उनकी ऑडियो क्लिप, जिसमें साफ तौर पर वो एक महिला से अश्लील बातें करते हुए सुने जा रहे हैं और बताया गया है कि वो उनकी जो वीरपाल राठी है उनकी आवाज़ है और महिला से अश्लील बात कर रहे हैं। लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं, लेकिन आज टिकट बदल दिया गया है और साफ तौर पर लोगों में चर्चा का विषय बना हुआ है कि आखिर क्या जो विधायक, मैं बताना चाहूँगा छपरौली वो सीट है, इस सीट से चौधरी चरण सिंह ने, बागपत की छपरौली से चौधरी चरण सिंह ने चुनाव लड़कर प्रधानमंत्री तक का जो सफ़र है वो तय किया था और आज उसके प्रत्याशी को बदला गया है और सवालों के घेरे में आ गई है आरएलडी, क्योंकि जिस तरीके से प्रत्याशियों के लिए नामांकन, प्रत्याशियों के लिए चर्चा हो रहे थे तो तमाम लोग उन लिस्ट में शामिल थे, लेकिन वीरपाल राठी का उसमें नाम आया है, यानी बहुत सोच समझ कर फैसला लिया गया था और चार दिन बाद उस फैसले को बदल दिया गया। आखिर मुख्य वजह क्या रही है? मुख्य वजह दो ही आ रही है, क्योंकि जो इनके पदाधिकारियों का कहना है वो साफ तौर पर कहना है कि उनका विरोध था, विरोध था तो उनको टिकट क्यों दिया गया?
लेकिन पिछले कुछ समय से व्हाट्सएप, फेसबुक, सोशल मीडिया पर दो ऑडियो जो है वायरल हो रही थी, जो कि वीरपाल राठी की जो एक महिला से अश्लील बात करने की। हालांकि उन्होंने साफ तौर पर उस वीडियो अपने होने से नकारा है, लेकिन जिस तरीके से लोगों ने उनको उस ऑडियो को लेकर सवालों के घेरे में करा था, शायद उनका टिकट इसलिए काटा गया हो। लेकिन अब इंटरेस्ट ये होगा कि आखिर इस चीज़ को लेकर जैसे टिकट बदला है, क्या विधानसभा जो छपरौली विधानसभा है वो सीट क्या आरएलडी के जो गढ़ माना जाता है वो आरएलडी के पक्ष में जाएगी या फिर उस पर बीजेपी अपना कब्जा जमा पाएगी, ये वक्त बताएगा। कैमरा सहयोगी के साथ देवेंद्र चौहान, लाइव जनादेश, बागपत।